तो देखिए दोस्तों, आज मैंने आपको जो फिजिक्स है ग्रुप एयरफोर्स जो ग्रुप एक्स होता है यानी कि टेक्निकल ट्रेड, ठीक ना, उनके लिए फिजिक्स यानी कि भौतिकी का आपको सिलेबस दे रहा हूँ और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर यानी कि पिछले वर्ष जो क्वेश्चन पूछा गया था उनको भी अभी बताऊंगा, ठीक ना। तो आइए टॉपिक वो आज पहले इसको देखते जाते हैं, ठीक। तो देखिए, और जितने भी दोस्त पढ़ रहे होंगे प्लीज़ उन तक यह शेयर कर दीजिएगा, ठीक। तो देखिए यहाँ पे सारा कुछ आपका फिजिक्स का टोटल चैप्टर ट्वेंटी दे दिए गए हैं, ठीक। अच्छे से एक बार इसको नोट कर लीजिए नोटबुक में। और अब आइए हम चलते हैं क्वेश्चन की ओर कि फिजिक्स का क्वेश्चन किस प्रकार आता है। तो देखिए पहला क्वेश्चन दे दिया गया है, एक पिंड त्वरण ए से एक वृत्तीय पथ में गति कर रहा है, यदि उसका वेग दुगुना कर दिया जाए तो वेग बदलने के बाद तथा वेग बदलने से पहले पिंड के त्वरणों का अनुपात क्या होगा? तो अनुपात क्या होगा? चार अनुपात एक होगा, ठीक। आप अगर अच्छे से पढ़े होंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, एकदम इजी होता है। देखिए एक उपग्रह में घूमने वाले अंतरिक्ष यात्री की भारहीनता की स्थिति है, ठीक, कैसी है? मुक्त रूप से गिरता है या फिर गिरना, ठीक, फ्री फॉल। अब देखिए ताप बढ़ाने पर निम्नलिखित में से किस धातु का प्रतिरोध घटता है? किसका घटता है? जर्मेनियम का, ठीक। आपको अगर english से कंफर्टेबल है तो आप english से पढ़ लें, ठीक, english से ही दीजिए, लेकिन अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं तो आप हिंदी में दीजिए। देखिए पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुवों पर नमन कोण क्या है? तो क्या है नमन कोण? नमन कोण होता है नब्बे डिग्री, ठीक, यानी कि नाइन्टी डिग्री। देखिए एक आवेशीय चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत वृत्तीय पथ में गति करता है, इसके परिक्रमण का आवर्तकाल निम्न में से किस पर निर्भर करता है? किस पर निर्भर करता है? कण का वेग पर, ठीक। देखिए अब एक नाभिक की परमाणु संख्या Z तथा परमाणु द्रव्यमान m है, न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होगी? mz, ठीक। अब देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन, दृष्टकारी परिपथ में एक समान दृष्टि धारा प्राप्त करने हेतु उपयोग किए गए विद्युत परिपथ को खाली जगह यहाँ पे कहते हैं। क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं फिल्टर, ठीक। अब देखिए यहाँ पे आठवां नंबर क्वेश्चन क्या आता है, ये थोड़ा मैथमेटिकल टाइप का है। दो केजी व चार केजी द्रव्यमान के दो पिंड हैं, पिंड मतलब वस्तु समझ लीजिए, क्रमशः बीस मीटर प्रति सेकंड और दस मीटर प्रति सेकंड के वेग से परंपरागत गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में एक दूसरे की ओर गतिशील हैं, यानी एक दूसरे की ओर आ रहे हैं। इस निकाय के केंद्रक द्रव्यमान का वेग निम वेग मीटर सेकंड ज्ञात कीजिए, ठीक, कितना मीटर सेकंड होगा? तो इसका हो जाएगा आपका जीरो, ठीक, एकदम जीरो आ जाएगा, शून्य हो जाएगा। आर त्रिज्या वाले ठोस गोले की एक निश्चित अक्ष के सापेक्ष घूर्णन त्रिज्या आर है, इस अक्ष की गोले के केंद्र से दूरी ज्ञात कीजिए। तो केंद्र से दूरी कितनी होगी इसके? Root zero point four R, ठीक। आप इसे रफ के लिए आपको पेज दिया जाएगा, टेंशन मत लीजिए, रफ कार्य के लिए आपको बैक साइड में पेज दिया जाता है एक स्पेशल रूप से, ठीक। आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा लेकिन आपको एक पेज दिया जाएगा। देखिए टेन नंबर क्वेश्चन, आप देख लीजिए इलेवन नंबर क्वेश्चन थोड़ा इजी है तो मैं बता दे रहा हूँ। सरल आवर्त गति कर रहे किसी कण का वेग माध्य स्थिति पर क्या होता है, अधिकतम होता है, ठीक, माध्य स्थिति पर। अब देखिए यहाँ पे मैं डायरेक्ट पार करते जाता हूँ, आप एक बार अच्छे से क्वेश्चन को रीड कर लीजिएगा, ठीक। आपको एग्जाम देना है तो मेहनत भी आप ही को करना होगा, कोई और नहीं कर देगा, किसी के भरोसे रहना भी नहीं चाहिए, ठीक है दोस्त। तो देखिए मैंने सारे के सारे क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ, टोटल आपको पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, ठीक, मैथ से और फिजिक्स से भी टोटल पच्चीस क्वेश्चन। तो एयरफोर्स के मैंने सारे की सारी कॉपियाँ ग्रुप एक्स हो चाहे ग्रुप वाई हो, दोनों के लिए प्रीवियस ईयर का question paper यानी कि पिछले वर्षों का प्रश्न पत्र तथा साथ ही मैंने यहाँ पे सभी का सिलेबस अपलोड कर दिया है, ठीक, अपने चैनल में, तो आप उन्हें जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा previous year question paper में। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों को शेयर कीजिएगा, ठीक। जितने भी दोस्त कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं प्लीज़ उन तक वीडियो को पहुंचा दीजिएगा। किसी से जलना नहीं है, सभी को ज्ञान बांटना है, ज्ञान बांटने से बढ़ता है, ठीक। और पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।